हेलो वाइज मैं हुए इतर और आज हम लोग बताने वाले हैं कि आप अगर आपके पास रिमोट तूट जाए जा खो जाए तो आप मोबाइल से कैसे चला सकते हैं तो उसके लिए आपको सबसे पहले डाउनलोड करना पड़ेगा एक आप जिसका नाम है Android TV रिमोट और मैं वह आपको एप प्ली स्टोर पर दिखाता हूं यह रहा Android TV रिमोट कंट्रोल यह गूगल ने बनाया है और इसको ओपन करते हैं तो आपका मोबाइल और टीवी का एक ही वाइफाई होना चाहिए तब ही वह चलेगा फिर आपको यह मेरी टीवी का नाम है मैंने इस टीवी के नाम पर क्लिक किया तो यह कनेक्ट हो चुका है अब मैं जाता हूँ यहां पर कैमरा पर और आप देख सकते हैं मेरी टीवी है और अब यहां पर अब मैं स्प्लिट कर देता हूँ जिससे मैं दोनों कर सकूँ ऑके तो संब्स और नहीं होता चाइज मैं कैमरा पर दिखाता हूँ यहां लिखा हुआ है हेलो आज आपका च्या चल रहा आ है मैंने हेलो हेलो लिखा गूगल ने पता नहीं कि उसका क्या आंसर दिया है तो होम स्क्रीन का भी बटन है अगर मैं होम को दबाऊंगा तो होम पे चला जाएगा और अगर आपके पस MI का फोन है तो और भी अच्छा है आप MI के आप डाउनलोड कर सकते हैं आप जिसका नाम मैं आपको दिखाता हूं आप शाओमी सर्च करें पहले तो फिर यह देखिए शाओमी का यह है पूरा जो भी उनने बनाया है यह MI रिमोट कंट्रोलर अगर आपका MI का है तो उसमें सब चीजे चल जाती है टीवी भी चल जाएगा आपके पास एंड स्मार्ट बॉक्स है वो भी चल जाएगा प्रोजेक्टर डीवीडी कैमरा वाटर हीटर अगर वो रिमोट का है तो लाइट बल्ब चाइनी सेटलाइट टीवी यह पता नहीं चाइना में चलता होगा एसी एयर प्यूडिफायर ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती है इसमें तो एम आई का फोन होना चाहिए उसके लिए लेकिं क्योंकि एम आई के बिना अगर फोन है तो नहीं चलेगा क्योंकि उसमें एक डिवाइस लगाते हैं जिस जवाइस से होता है और वो जालता मतलब हर एम आई के फोन में डाला जाता है और अगर आपके पास एम आई का फोन है तो आप वो भी उसकर सकते हैं और यह एंडरोइड टीवी वाला है आप भी उसकर सकते हैं तो थैंक्यू गाइस फॉर वाचिन वाइब